हेलो दोस्तों, NSC ONLINE CLASSES में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है रोहित शाह। मैं आज आप लोगों के साथ फ़र्स्ट ऑफ सितंबर का Current Affairs को डिस्कस करने वाला हूं। हमारा ये सेशन डेली सुबह सात बजे NSC ONLINE CLASSES के यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया जाता है और हमारे जितने भी क्लासेस हैं आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके क्लासेस अवेल कर सकते हैं। आइए तो हम लोग शुरू करते हैं आज का Current Affairs. पहला क्वेश्चन है, प्रतीक्षा, यह एक पहला मरीन एम्बुलेंस सेटअप किया गया है, मरीन एम्बुलेंस, ठीक है। तो ये कौन से स्टेट में सेटअप किया गया है प्रतीक्षा? तो आप लोग देख सकते हैं ऑप्शन में है केरला, तमिलनाडु, गोवा और महाराष्ट्र, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये है केरल, ठीक है। केरला में इसको सेटअप किया गया है पहला मरीन एम्बुलेंस। ये क्या करेगा, ये जो फिशर्समैन होते हैं उनके लाइफ रेस्क्यू करने में ये काम करेगा, ठीक है। इनके लाइफ का रेस्क्यू करने में ये काम करेगा और ये केरल में सेटअप किया गया है। इसमें टोटल 6.08 करोड़ का कॉस्ट आया है, 6.08 करोड़। और सबसे इम्पोर्टेंट, इसको बनाया गया है Cochin, Cochin shipyard, Cochin shipyard limited के द्वारा, ठीक है। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा इसको बनाया गया है। केरल के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है पिनरई विजयन। पिनरई विजयन केरल के चीफ मिनिस्टर है और आरिफ मोहम्मद खान वहाँ के गवर्नर हैं, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी कौन सा यूनिवर्सिटी के एक साइंटिस्ट ने कोविड नाइन्टीन वार बोट, ठीक है, ये एक रोबोट है जो कि डॉक्टर्स को हेल्प करेगा कोविड से प्रोटेक्ट करने में, कौन सी यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने बनाया है, ठीक है। यह है कोविड नाइन्टीन वार बोट, ये बनाया है त्रिपुरा यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने, ठीक है। त्रिपुरा यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट के द्वारा कोविड नाइन्टीन वार बोट को डेवलप किया गया है। त्रिपुरा से याद रखिएगा, त्रिपुरा में स्कीम आया था एक जिसका नाम था एक टू पढ़ो एक टू खेलो, ठीक है। एक टू पढ़ो एक टू खेलो स्कीम लाया गया था त्रिपुरा में। और एक और स्कीम लाया गया था जिसका नाम था मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार स्कीम, ठीक है। मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार स्कीम ये त्रिपुरा सरकार के द्वारा लाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ, ठीक है, यूनिसेफ अभी कौन सी कंपनी ने यूनिसेफ के साथ पार्टनरशिप किया है to map school interest connectivity in 35 country, ठीक है, 35 कंट्रीज़ में अभी जो इंटरनेट सॉरी इंटरनेट कनेक्टिविटी है, ठीक है, इंटरेस्ट नहीं, इंटरनेट कनेक्टिविटी को सही करने के लिए यूनिसेफ अभी टाई अप किया है इरेक्शन के साथ, ठीक है। यह एक इरेक्शन जो है एक टेलीकॉम टेलीकॉम कंपनी है, कहाँ की, तो ये याद रखिएगा ये स्वीडन की कंपनी है, ठीक है, स्वीडन बेस्ड कंपनी है इरेक्शन। इसके साथ अभी यूनिसेफ ने टाई अप किया है। यूनिसेफ के जो हेडक्वार्टर है वो है न्यूयॉर्क और इसकी जो हेड है इनका नाम है हेनरिएटा हेनरिएटा फोरे, ठीक है, हेनरिएटा फोरे जो है ये यूनिसेफ की डायरेक्टर है। एक चीज़ और याद रखिए, यूनिसेफ के द्वारा एक अवार्ड दिया जाता है जिसका नाम है डैनी केन अवार्ड, ठीक है, डैनी केन अवार्ड दिया जाता है और ये प्रियंका चोपड़ा को मिला था, ठीक है, प्रियंका चोपड़ा को मिला था Danny Caine award. Next question देखिए, अभी उड़ान स्कीम के तहत यानी कि उड़े देश के आम नागरिक स्कीम के तहत कितने नए रूट्स डेवलप करने वाला है उड़ान का फोर्थ फेज में, ठीक है, ये फोर्थ फेज है। उड़ान जो है ये 2016 में लाया गया था और इसका अभी फोर्थ फेज शुरू होने वाला है। इसमें टोटल 78 रूट्स को कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है, टोटल 78 रूट्स को कनेक्ट किया जाएगा उड़ान स्कीम के तहत। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा स्टेट गवर्नमेंट ने अभी अनाउंस किया है कि वह house sites registered house site बनाएगा वुमेन के लिए जो वीकर सेक्शन में है। टोटल कॉस्ट पड़ेगा बाईस हज़ार करोड़, ठीक है, इसमें टोटल बजट रखा गया है बाईस हज़ार करोड़ का और ये जो वीकर सेक्शन में महिलाएं बिलोंग करती है उनको अवेल किया जाएगा हाउस अफोर्डेबल हाउस हाउसिंग के लिए, ठीक है, अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए ये अवेल किया जाएगा वुमेन वीकर सेक्शन को। तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वो है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, ठीक है, वाई एस जगन मोहन रेड्डी। और विश्वभूषण हरिचंदन जो है वहाँ के गवर्नर है आंध्र प्रदेश, ठीक है। और इसमें अप्रॉक्स थर्टी लाख वुमेन को बेनिफिट दिया जाएगा, ठीक है, थर्टी लाख वुमेन को बेनिफिट दिया जाएगा इस स्कीम के तहत। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सी आई आई यानी कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज, ठीक है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज ने अभी इस्टेब्लिश किया है एक नया फोरम, ठीक है, एक नया forum inter artificial intelligence based forum. इसको चेयरमैनशिप किसके द्वारा किया जाएगा? तो इसको जो चेयरमैनशिप किया जाएगा ये संदीप पटेल के द्वारा किया जाएगा, जो कि हमारे आईबीएम इंडिया के एमडी है, ठीक है, आईबीएम इंडिया के ये एमडी है संदीप पटेल। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बूस्ट करने के लिए सीआईआई के द्वारा जो फोरम बनाया गया है उसके चेयरमैनशिप संदीप पटेल करेंगे। सीआईआई इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री और इसके जो हेड है वो है उदय कोटक, ठीक है। उदय कोटक अभी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं सीआईआई के प्रेसिडेंट। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काजी नजरुल इस्लाम ये नेशनल पोएट है, ठीक है, कौन से कंट्री के है, कौन से कंट्री के काजी नजरुल इस्लाम जो है ये नेशनल पोएट है, ठीक है। तो ये जो है बांग्लादेश, ठीक है, बांग्लादेश हमारे जो नेबर कंट्री है बांग्लादेश के ये नेशनल पोएट है, ठीक है। ये न्यूज़ में क्यों थे, इनका अभी फोर्टी फोर्थ डेथ एनिवर्सरी मनाया गया, ठीक है, फोर्टी फोर्थ डेथ एनिवर्सरी मनाया गया कब, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को, ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को इनका डेथ एनिवर्सरी मनाया गया। इनको एक और नाम से जाना जाता है रिबेल पोएट, ठीक है, रिबेल पोएट, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी India S four hundred triumph triumph air defence system ये कौन से कंट्री से परचेज करने वाला है? तो इंडिया जो है 2021 तक इंडिया में ये आ जाएगा और ये रसिया से इंडिया खरीद रहा है, ठीक है। रसिया की जो ये कंपनी है एलमैज एंटे, एलमैज एंटे इससे रसिया से खरीदा जा रहा है इंडिया के द्वारा एस फोर हंड्रेड, ठीक है, क्लियर है। ये भी याद रखिएगा रसिया के साथ अभी इंडिया का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, defence defence logistic cooperation, defence logistic cooperation agreement, ठीक है, ये रसिया के साथ इंडिया का एग्रीमेंट हुआ है। रसिया के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है व्लादिमीर पुतिन, इसका कैपिटल है मॉस्को, मॉस्को और रूबल इसका करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया का पहला first international women trade centre, first international women trade centre ये कहाँ सेटअप किया जा रहा है? तो ये आपका केरला में सेटअप किया जा रहा है, ठीक है, केरला में। केरला में अगर पूछा जाए कहाँ पर, तो केरला में ये सेटअप किया जा रहा है एंगेमेली, ठीक है, एंगेमेली में सेटअप किया जा रहा है ये केरला में। क्लियर है सभी को। और इसका नाम रहेगा रीच, R E A C H, इसका फुल फॉर्म होता है resource enhancement academy for career heights, ठीक है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, resource enhancement academy for career height, ठीक है, रीच।
क्लियर है सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरकार ने अभी जो पीएसयू पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है उनको अभी अलाउ कर दिया है कि जो डिफर्ड कस्टम ड्यूटी है, जो कस्टम ड्यूटी रहता है, कस्टम इसे कस्टम क्लियरेंस में हेल्प करता है, तो उसको कितने दिनों के लिए बढ़ा दिया गया है, ये इम्पोर्ट्स में कितने दिनों के लिए बढ़ाया गया है, ये फोर्टीन परसेंट दिनों के लिए, ठीक है, फोर्टीन डेज़ के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। क्लियर है सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which hurricane recently hit Louisiana and Texas. जो यूएसए का एक दो स्टेट्स है, टेक्सास और लुइसियाना। टेक्सास आपको याद होगा यहाँ पर हाउडी मोदी, ठीक है, ये ह्यूस्टन का एक जगह है, ह्यूस्टन में, ठीक है, टेक्सास में एक जगह है ह्यूस्टन, यहीं पर हुआ था हाउडी मोदी, ठीक है, जो पीएम मोदी हमारे विजिट किए थे जब यूएस। तो यहाँ पर अभी एक हरिकेन आया है जिसका नाम है ल्योरा, ठीक है, ल्योरा जो है ये हरिकेन आया था अभी लुसियाना और टेक्सास में। एक टाइफून भी आया है जिसका नाम है बावी, ठीक है, बावी टाइफून जो है ये अभी हिट किया है North Korea, South Korea and some parts of China, ठीक है। तो बेसिकली ये नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में हिट किया है बावी टाइफून, कंफ्यूज नहीं हो गया, ये टाइफून है और ये थोड़े से चाइना को भी हिट किया है, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to the global survey P code, ठीक है, पी कोडी डॉट कॉम एक सर्वे क्या करता है जो कि पोलैंड बेस्ड कंपनी है, पोलैंड पोलैंड बेस्ड कंपनी है। इसके द्वारा एक सर्वे हुआ है जिसमें पूछा जा रहा है what is India's rank in average wage per month, ठीक है, पर मंथ जो एवरेज वेज है इंडिया का, इसमें रैंक क्या है, तो इसमें इंडिया का रैंक है सेवेंटी टू, ठीक है, इंडिया जो है ये सेवेंटी सेकेंड रैंक पर है, सेवेंटी सेकेंड। और इसमें इंडिया जो है, इंडिया का अप्रॉक्स, इंडिया जो है per month thirty two thousand eight hundred income generate करता है, ठीक है। पर मंथ जो वेजेस है इंडिया का ये है थर्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड। अगर हम लोग फर्स्ट का बात करें तो फर्स्ट पर है स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड फर्स्ट पर है और स्विट्ज़रलैंड का पर मंथ वेजेस है फोर लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इंडिया का है थर्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड और स्विट्ज़रलैंड जो है ये फोर लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड है। तो देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है। सेकंड रैंक पर है लग्जमबर्ग और थर्ड पर है यूएसए, ठीक है, थर्ड पर है यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नूर इनायत खान, इनको अभी अवार्ड दिया गया, ऑनर दिया गया है मेम ब्लू प्लेग, ठीक है। ये इंडियन ओरिजिन की थी, ये वर्ल्ड वार टू में सर्व की हुई थी, इसी के वजह से इनको अभी अवार्ड दिया गया। कौन से कंट्री के द्वारा? तो ये यूके के द्वारा दिया गया, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम, यूके यानी कि ब्रिटेन के द्वारा इनको अपॉइंट किया गया था वर्ल्ड वार टू में स्पाई, ठीक है, जासूस के रूप में अपॉइंट किया गया था और इनको अब एक अवार्ड ऑनर दिया गया है। अभी पहली ऐसी इंडियन ओरिजिन वुमेन है नूर इनायत खान, ठीक है, क्लियर है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, कौन सा सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है जिसने अभी एक मोबाइल ऐप लाया है पेंशनर्स कॉर्नर्स, ठीक है, पेंशनर्स कॉर्नर ये क्या करेगा, जो पेंशनर्स होते हैं, जो पेंशनधारी होते हैं, उनको डिजिटल प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करने के लिए हेल्प करेगा। और ये जो है सी I S F, ठीक है, सी I S F यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के द्वारा लाया गया है पेंशनर्स कॉर्नर। इसके जो डी जी है सी I S F के, वो है राजेश रंजन, ठीक है, राजेश रंजन जो है इसके डीजी है, ठीक है। ये है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ये है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस और ये है Railway पुलिस फोर्स, ठीक है, क्लियर है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी कौन से स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है मेजर ध्यानचंद, ठीक है, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना, ठीक है, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है? ये किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, ठीक है, यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। और इस योजना के तहत क्या होगा, इसमें टोटल नाइन इंटरनेशनल, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, इसमें टोटल नाइनटीन, सॉरी नाइन नहीं है, नाइनटीन इंटरनेशनल प्लेयर्स जो है उनके टोटल नाइनटीन इंटरनेशनल प्लेयर्स को जो उनके घर को रोड कनेक्टिविटी के साथ जोड़ा जाएगा, ठीक है, रोड कनेक्टिविटी किया जाएगा उनके घर जो नाइनटीन इंटरनेशनल प्लेयर है उनका, और बाद में इसमें और प्लेयर्स को भी ऐड किया जाएगा, इसलिए ये योजना लाया गया है मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना, ठीक है, क्लियर है सभी को। ये यूपी सरकार के द्वारा लाया गया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, UAE based Dubai multi commodity centre, ठीक है, दुबई मल्टी बे मल्टी कमोडिटी सेंटर जो है इसने अभी लॉन्च किया है एग्रीओटा ई एग्रीओटा ई मार्केट प्लेस। तो ये किस तरह के पर्सन को हेल्प करेगा? Street vendors, fisherman, rural farmer या वीकर सेशन वुमेन को। तो ये जो है रूरल एग्रीओटा, ठीक है, एग्री से होता है फार्म फार्मर के लिए, तो ये रूरल फार्मर को हेल्प करेगा UAE based DMCC। Clear है सभी को? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फॉर्मर अभी प्रणब मुखर्जी जो कि प्रेसिडेंट रह चुके हैं, इनका भी निधन हो गया। तो आपसे पूछा जा रहा है ये कितनवें प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं? प्रणब मुखर्जी जो है ये कितनवें प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं? तो ये आपके थर्टींथ प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं प्रणब मुखर्जी, ठीक है। अभी जो है फोर्टीनथ है और ये है रामनाथ कोविंद। प्रणब मुखर्जी के बारे में मैं और आपको डिटेल्स बता देता हूँ। इनको लोग प्रणब दा भी बोलते हैं, ठीक है, प्रणब दा। साथ ही साथ इनका जो जन्म है ये वेस्ट बंगाल के बीरभूम में हुआ था, बीरभूम ज़िले में हुआ था। ये 2012 से 2017 तक प्राइम मिनिस्टर पद पे रहे और 2012 से पहले जो है ये इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे भी काम किए हैं, ठीक है, इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं ये। साथ ही साथ इनको 2019 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है, भारत रत्न से इनको सम्मानित किया जाए गया था और ये फिफ्थ प्रेसिडेंट भी बन जाते हैं भारत रत्न पाने वाले, ठीक है, भारत रत्न पाने वाले फिफ्थ प्रेसिडेंट बन जाते हैं प्रणब मुखर्जी। क्लियर है सभी को? ठीक है, तो हम लोग अब डिस्कस करते हैं जो ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे होता है, उस दिन कुछ अवार्ड दिया जाता है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा, तो इसीलिए आइए शुरू करते हैं इसको। पहला देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ये इस बार पाँच लोगों को मिला है, ठीक है, पाँच लोगों को मिला है, जिसमें से पहले एक इंडियन क्रिकेटर है जिनका नाम है रोहित शर्मा, ठीक है। दूसरा जो है ये है मरियप्पन थंगावेलु, ठीक है, मरियप्पन थंगावेलु जो कि पैरा एथलीट है, ठीक है, ये पैरा एथलीट है।
नेक्स्ट है विनेश फोगाट, ठीक है। विनेश फोगाट जो है ये रेसलर रह चुकी है, रेसलर है, ठीक है। नेक्स्ट है रानी रामपाल। रानी रामपाल जो है ये हॉकी प्लेयर है। और पांचवी जो है ये है मनिका बत्रा जो कि टेबल टेनिस प्लेयर है, ठीक है, टेबल टेनिस प्लेयर है। तो यानी कि रोहित शर्मा, एम थंगावली, विनेश फोगाट, मनिका बत्रा और रानी रामपाल, ये पांच लोगों को राजीव खे-, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला है। और इसमें टोटल प्राइज़ मनी जो है इस बार जितने भी अवार्ड्स हैं उसके प्राइज़ मनी को बढ़ा दिया गया है, लगभग इंटू टू या थ्री या इससे भी ज़्यादा प्राइज़ मनी को डबल से ट्रिपल कर दिया गया है। तो ये देखिए, पहले जो प्राइज़ मनी राजीव गांधी खेल रत्न में पहले जो प्राइज़ मनी मिलता था वो था सेवन पॉइंट फाइव लाख, ठीक है, सेवन पॉइंट फाइव, अब उसको बढ़ा के पच्चीस लाख कर दिया गया पर खिलाड़ी, ठीक है, पर जो प्लेयर है उसके अकॉर्डिंग पच्चीस लाख कर दिया गया है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अर्जुना अवार्ड, ठीक है, ये टोटल सब ट्वेंटी सेवन लोगों को मिला है अर्जुना अवार्ड, ठीक है। नाम नहीं याद रखना है ट्वेंटी सेवन लोगों का, बस यही याद रखिए कि अर्जुना अवार्ड टोटल ट्वेंटी सेवन लोगों को मिला है, जिसमें कि कुछ इंपॉर्टेंट नाम याद रखें, जैसे कि अतानु दास, ठीक है, ये आर्चरी से है, ये सिंगल सिर्फ एक पहले इकलौते हैं जो आर्चरी से जीते हैं, इसीलिए अतानु दास का नाम याद रखिए। और भी है आदित्य अशोक है, मन्नू भाकर है, तो ये सब याद नहीं रखना, बस खाली ये याद रखिए ट्वेंटी सेवन लोगों को मिला है, ठीक है। और इसमें जो टोटल प्राइस मनी दिया गया है ये है फिफ्टीन लाख का, ठीक है, फिफ्टीन लाख पर प्लेयर दिया गया है। पहले जो है ये फाइव लाख था, पहले जो है ये फाइव लाख था, अब इसे बढ़ा करके फिफ्टीन लाख कर दिया गया, यानी कि लगभग थ्री, थ्री टाइम्स कर दिया गया। द्रोणाचार्य अवार्ड ये दो कैटेगरी में दिया जाता है, एक लाइफ टाइम और एक रेगुलर, ठीक है। द्रोणाचार्य ये जो कोचेज होते हैं उनको मिलता है, तो इसमें जो है पंद्रह लाख दिया गया है और ये भी पहले पाँच लाख था, उसको बढ़ा करके अब पंद्रह लाख कर दिया गया। लाइफ टाइम में टोटल आठ मिला है और रेगुलर में टोटल फाइव मिला है, ठीक है। लाइफ टाइम में टोटल आठ कोचेज़ को मिला है और रेगुलर में फाइव कोचेज़ को। नेक्स्ट अवार्ड है ध्यानचंद अवार्ड, ठीक है, ध्यानचंद अवार्ड ये भी याद रखिएगा आप लोग कि जो नेशनल स्पोर्ट्स डे है ये मनाया जाता है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को, और ये जो है मेजर ध्यानचंद के जन्मतिथि पर मनाते हैं, मेजर ध्यानचंद, तो ये भी याद रखिएगा, जो कि लेजेंडरी हॉकी प्लेयर थे, ठीक है। मेजर ध्यानचंद जो है ये हॉकी प्लेयर थे, लेजेंडरी हॉकी प्लेयर थे।
इसमें टोटल पंद्रह लोगों को मिला है और ये टोटल इसमें प्राइज़ मनी जो है ये टेन लाख है, ठीक है, टेन लाख है। इसको भी बढ़ा दिया गया है, पहले फाइव लाख था, इसको डबल कर दिया गया है, अभी टेन लाख मिलता है। ये देखिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, माका ट्रॉफी जो है ये दिया गया है पंजाब यूनिवर्सिटी को, ठीक है, पंजाब यूनिवर्सिटी को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी मिला है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, ठीक है, ये जो है जो इंस्टीट्यूट या फिर जो ऑर्गेनाइजेशन स्पोर्ट्स को बूस्ट करने के लिए हेल्प करती है उसको वो मिलता है राष्ट्र खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। और इसमें जो यूथ यूथ टैलेंट को डेवलप करने के लिए लक्ष्य इंस्टीट्यूट और आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट को यह प्राइज़ मिला है, ठीक है, लक्ष्य इंस्टीट्यूट और आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट को, ठीक है। अगर कॉरपोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी का बात करें, यानी कॉरपोरेट जो कंपनीज़ है वो कैसे स्पोर्ट्स को बूस्ट इंकरेज की है, उसमें मिला है ओएनजीसी को, ठीक है, ओएनजीसी लिमिटेड को यह अवार्ड मिला है। क्लियर है सभी को? तो बस यही याद रखिएगा कि जो राजीव गांधी खेल रत्न है यह पाँच लोगों को मिला है और इसमें पच्चीस लाख का प्राइज़ मनी मिलता है। अर्जुना अवार्ड टोटल सत्ताईस लोग को मिला है। द्रोणाचार्य अवार्ड अगर हम बात करें तो ये एट प्लस फाइव यानी कि थर्टीन लोगों को मिला है, ठीक है। ध्यानचंद्र टोटल फिफ्टीन लोगों को मिला है और मौलाना अबुल कलाम जो है ये पंजाब यूनिवर्सिटी जो कि चंडीगढ़ में है उसको मिला है, ठीक है। क्लियर है? तो चलिए आज का सेशन को हम लोग यहीं कंप्लीट करते हैं। Thank you, God bless you all, have a nice day, thank you.